स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shibli college info पे, जहां आपको मिलती है कॉलेज और यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन। फ्रेंड्स, ये जो नोटिस है आज हमें मिली है, क्योंकि अभी आप वेबसाइट पे चेक करेंगे तो वो वेबसाइट के पोर्टल पे ये नोटिस अभी जारी हुई नहीं है, वहाँ पे अभी अपलोड नहीं हुई है। तो इस नोटिस में क्या कहा गया है, जैसे कि इस पे थंबनेल में हमने लिखा हुआ है कि छूटे हुए प्रैक्टिकल के लिए नोटिस हुई जारी, यानी कि जिस भी स्टूडेंट का प्रैक्टिकल छूट गया था, चाहे वो फर्स्ट ईयर में छूटा हो, सेकेंड ईयर में हो या फाइनल ईयर में हो, यूजी का स्टूडेंट हो या पीजी का स्टूडेंट हो, कोई सा भी कोर्स हो, सभी के लिए ये नोटिस जारी हुई है। अब इस नोटिस में क्या कहा गया है, लास्ट डेट कब क्या कब है और इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी बताया गया है, इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। और जिस वजह से, जैसे बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने पूरा एग्ज़ाम दिया बट अपना Viva नहीं दे पाए, प्रैक्टिकल नहीं दे पाए और उसका जो रिज़ल्ट आना था उसमें बैक लग गई है या फिर उसको रोक दिया गया है, तो उसको क्लियर करने के लिए इसका एग्ज़ाम देना होगा। जिनका भी बैक लग गया है प्रैक्टिकल में, ये सिर्फ उन स्टूडेंट के लिए है। बाकी जिसका बैक पेपर में लगा है, थ्योरी में लगा, उसके लिए अभी कोई नोटिस नहीं आई है। जैसे ही ये नोटिस आएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो चलिए हम नोटिस पे चलते हैं, वहाँ पे चीज़ों को देखते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो डेट डाली हुई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो डेट है सोलह सात दो हज़ार चौबीस की डेट है और आज अट्ठारह हो गई है। इसमें क्या कहा गया उसको देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे इसमें क्या क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, यहाँ पे देखिए जो चीज़ें लिखी हुई हैं, यहाँ पे लिखा है कि माननीय कुलपति जी के आदेश अनुसार सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस, बाईस तेईस स्नातकोत्तर के वार्षिक परीक्षा एवं साथ ही सत्र इक्कीस बाईस, बाईस तेईस, तेईस चौबीस के समस्त पाठ्यक्रम यूजी पीजी एनईपी दो हज़ार बीस, यानी कि दो हज़ार इक्कीस से लेकर के दो हज़ार इक्कीस से लेकर के इक्कीस बाईस के सेशन से लेकर के अब तक में जितने भी स्टूडेंट का प्रैक्टिकल छूटा है, जिन लोगों ने अभी तक अपना प्रैक्टिकल नहीं दिया है, किसी वजह से छूट गया है या फिर बैक लग गई, जो भी हो गया है, तो दो हज़ार इक्कीस से लेकर के दो हज़ार चौबीस के बीच में जिनका प्रैक्टिकल छूटा हो, किसी भी कोर्स के हों, किसी भी सेमेस्टर के हों, इसके बारे में लिखा हुआ कि समस्त सेमेस्टर यानी कि सभी सेमेस्टर एवं व्यावसायिक पाठ्यक्रम की छूटी हुई प्रयोग प्रायोगिकी मौखिकी परीक्षा यानी कि प्रैक्टिकल और Viva, उसकी अभी तक छात्र परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो पाए हैं, जिनकी भी ये प्रैक्टिकल या Viva की जो एग्ज़ाम था वो छूट गया है, ऐसे परीक्षार्थियों को अंतिम बार प्रायोगिक मौखिक परीक्षा करने का निर्णय लिया गया है और ये लास्ट मौका दिया जा रहा है आप लोगों का। इस फॉर्म को फिलअप कर लें और अपने प्रैक्टिकल का Viva का एग्ज़ाम दे लें। ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म विश्वविद्यालय के website M S D S U dot A C dot in अथवा M S D U online dot in पर फिल की जाएगी।
तो इस वेबसाइट पे आप फिल कर सकते हैं अपना एग्जामिनेशन फॉर्म, जिनका बैक लग गया है या छूट गया है प्रैक्टिकल और Viva. तो इसकी डेट क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। यहाँ पे आप डेट की बात अगर करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है सारी चीज़ें। <clears throat> यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं इनकी। निर्धारित शुल्क के साथ प्रायोगिकी मौखिकी परीक्षा फॉर्म भरने की प्रारंभिक तिथि सत्रह सात दो हज़ार चौबीस दी गई है। सत्रह सात दो हज़ार चौबीस के फॉर्म फिलअप हो होना स्टार्ट हो गया, यानी कि कल से स्टार्ट हो गया होगा फिलअप होना। और इसकी जो लास्ट डेट लिखी हुई निर्धारित शुल्क के साथ प्रायोगिक मौखिक परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि ये दी हुई है तीस तारीख, तीस सात दो हज़ार चौबीस, सॉरी इकतीस सात दो हज़ार चौबीस, इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक फॉर्म फिलअप होने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं महाविद्यालयों द्वारा पर प्रायोगिक मौखिक परीक्षा फॉर्म का शुद्धिकरण एवं सत्यापन जो है वो एक से लेकर के तीन के बीच में है, यानी कि आप अपने फॉर्म को जो फिलअप किए हैं उसको एक से तीन के बीच में अपने फॉर्म को लास्ट जो डेट है वो दो तीन की है, तीन तक आप अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं कॉलेज में। और इसके साथ लिखा हुआ प्रायोगिक मौखिक परीक्षा का प्रवेश पत्र अपलोड करने की तिथि चार आठ दो हज़ार चौबीस को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और इसका आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है उसकी जो डेट दी गई है छः आठ दो हज़ार चौबीस की डेट दी गई है। आप ये मान के चलें कि छः तारीख को आपका अगर फॉर्म फिलअप करते हैं तो आपका Viva या प्रैक्टिकल होगा। अब कहाँ होगा, किस कॉलेज में होगा, इसके बारे में एग्जैक्ट तभी पता चल पाएगा जब यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ होंगे। और ज़्यादा जो चांसेस हैं होने के वो Shibli college, DAV college और डीसीएस के कॉलेज मऊ, बस इसी तीन जगह होने वाल होने की उम्मीद है, बाकी किसी भी कॉलेज में नहीं होगा। जिन भी स्टूडेंट का छूटा है वो लोग अपने जल्द इस फॉर्म को जल्द से जल्द भर लें और जो भी उनके कांटेक्ट में हैं, जिनको पता है कि इनका प्रैक्टिकल छूटा हुआ है, इस वजह से इनका रिजल्ट बैक लग गया है, तो वो उनको भी ये इन्फॉर्मेशन बता दें। बस आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.